Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और इलेक्ट्रॉन जेएस की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम Process Module की। इसको shared API क्यों कहते हैं ये भी देखेंगे, ये होता क्या है, इसको main प्रोसेस रेंडर प्रोसेस में कैसे यूज कर सकते हैं, इसके कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं उनकी बात भी करेंगे, जैसे कि type, platform, hang, crash, versions etcetera. और यहाँ पे मैंने ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन ओपन करी हुई है, अगर मुझे कुछ एग्जांपल लेना होगा तो मैं आपको यहाँ से लेके दिखा सकता हूँ छोटा मोटा, ताकि आपको और भी अच्छे से चीज़ें समझ में आए। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि Process Module होता क्या है। देखो, ये नोड जेएस का एक कोर मॉड्यूल होता है जो कि आपको ग्लोबली अवेलेबल होता है। इसको आप लोग main प्रोसेस में भी यूज कर पाओगे, रेंडर के अंदर भी, बट आपको कुछ प्रॉपर्टी सेट करनी पड़ेगी रेंडर प्रोसेस में यूज करने के लिए। अच्छा ठीक है, अब इसका यूज क्या है। देखो, ये आपको ये बता सकता है कि आप लोग कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हो, उसका वर्जन क्या है, आप लोग जो अभी प्रोसेस यूज कर रहे हो रेंडर के अंदर हो या फिर main के अंदर हो, उसके आपको टाइप्स बता सकता है। और भी आपको बहुत सारी चीज़ें बता सकता है, जैसे कि आपका जो करंटली क्रोम यूज़ कर रहे हो उसका वर्जन क्या है, because Electron JS internally Chrome Chromium browser use करता है, उसका उसका वर्जन भी बता पाएगा। इलेक्ट्रॉन का वर्जन, अगर आपने कोई लाइब्रेरी यूज़ करी है उसका वर्जन भी आपको बता पाएगा। सो स्टार्ट करते हैं कि किस तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको main प्रोसेस में यूज़ करना हो तो बहुत ही ईजी है, जस्ट आपको यहाँ पे लिखना है कंसोल डॉट वॉर्न और यहाँ पे आप चेक कर पाओगे प्रोसेस को इस तरीके से। और यहाँ पे आपको टर्मिनल ओपन करना है और यहाँ पे लिखना है आपको आपकी कमांड npm run watch। ये पहले से ही रन हो रही है बिकॉज यहाँ पे काफ़ी सारे ओपन हो रखी हैं हमारी टैब्स। सो मैं यहाँ पे जैसे एक बार फिर से चला देता हूँ, सबको स्टॉप करके npm run watch, और तब आप देख पाओगे कि यहाँ पे आपको बहुत सारे कंसोल मिलेंगे। ये देखिए, ये सारे के सारे जो कंसोल आ रहे हैं ना, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज और फंक्शनैलिटीज फीचर हैं प्रोसेस के। बट इतने सारे में याद रखने की जरूरत नहीं है, हमारे पास कुछ ही इंपॉर्टेंट होते हैं, बाकी आपको डॉक्यूमेंटेशन से मिल ही जाएंगे। सो, वो कैसे यूज़ कर पाएंगे बताएंगे। बट अगर आप, जैसे मैंने आपको बताया कि ग्लोबल मॉड्यूल है तो इसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, तो क्या मैं इसको एचटीएमएल वाली फाइल में भी यूज़ कर सकता हूँ? बिल्कुल, लेकिन अगर डायरेक्टली यूज़ करने की कोशिश करोगे तो आपको एक एरर आएगी। वो मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या एरर आने वाली है। जस्ट यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट आई ओपन करो और यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोसेस इज नॉट डिफाइंड. ऐसा क्यों? बिकॉज इसका स्कोप तो ग्लोबल है। बिकॉज यहाँ पे हमें ये बताना पड़ेगा कि इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर भी हम लोग नोड इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जस्ट एक प्रॉपर्टी ऐड करनी है, वो है वेब प्रेफरेंस, और यहाँ पे आपको जस्ट सिंपली लिख देना है यहाँ पे नोड इंटीग्रेशन ट्रू। इसका मतलब ये हो जाएगा कि आप लोग रेंडर प्रोसेस के अंदर भी आप नोड जेएस सब यूज कर सकते हो। और बाद में यहाँ पे जस्ट सिंपली इसको रन करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आई यूज करेंगे, Just give me a moment, मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोसेस के अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत सारी फंक्शनलिटीज हैं, आप ये सारे के सारे यहाँ पे देख पाओगे। और सिमिलरली चीज़ें आपको यहाँ पे भी मिल चुकी थी पहले ही। ऑल राइट, तो इसके इंपॉर्टेंट फंक्शंस कौन से हैं इनकी बात करते हैं हम लोग। यहाँ से मैं एक बार के लिए कंसोल हटा देता हूँ बिकॉज इसकी इससे हो क्या रहा है, जो main प्रोसेस है यहाँ से मैं ऑलरेडी हटा ही चुका हूँ। और यहाँ से भी एक बार के लिए main कंसोल हटा देता हूँ, उसके बाद में एक एक चीज़ें चेक कर लेंगे। आप लोग वर्जन्स चेक कर सकते हो किसी भी चीज़ के, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे कंसोल डॉट वन फिर से लगाता हूँ, कंसोल डॉट वन, और यहाँ पे लगाता हूँ प्रोसेस डॉट वर्जन, राइट। और अब आप लोग जस्ट इस प्रोसेस के अंदर आके इसको एक बार के लिए रिलोड कर दोगे और इसका डेवलपर टैब ओपन करोगे। डेवलपर आई थिंक अब तक रिलोड नहीं हुआ है, just give me a moment, इसको मैं रिलोड कर लेता हूँ। हाँ, और अब आपको डेव टूल के अंदर कंसोल के अंदर आपको वर्जन्स मिल जाएंगे। नोड का वर्जन मिल गया आपको, इलेक्ट्रॉन जेएस का, क्रोम का, और भी बहुत सारे हैं जो भी आप लोग लाइब्रेरीज बेसिकली यूज़ कर रहे हो। वी एट का भी यहाँ पे आपको uh, मिल गया है, और जी लिब नाम से कोई लाइब्रेरी होगी उसका भी आपको वर्जन मिल गया है। तो यहाँ पे आपको वर्जन्स मिल सकते हैं। आप लोग यहाँ पे Type भी चेक कर सकते हो। Type क्या बताएगा कि आपका अभी के लिए करंट प्रोसेस कौन सा है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे इसने मुझे बता दिया रेंडर। और सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे इस चीज़ को चेक करता हूँ main डॉट जे एस के अंदर, तो हमको ये बता देगा कि इसका जो प्रोसेस है वो है ब्राउज़र, बिकॉज ये main विंडो होती है इसकी, तो यहाँ पे इसको ब्राउज़र ही बोलते हैं ये लोग। सो दैट्स वाई इसको main नहीं आता, यहाँ पे हमेशा ब्राउज़र ही मिलेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं चेक करने के लिए, जैसे कि आप Platform चेक कर सकते हो, राइट। और Platform में देखते हैं हमें क्या मिल रहा है यहाँ पे। इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे देखिए Win thirty two, that means जो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम वो विंडो है और वो थर्टी टू बिट अभी यूज़ कर रहा है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। लेट से इसका एक इंपॉर्टेंट होता है कि हम लोग हमारे सिस्टम को हैंग भी कर सकते हैं और crash भी करवा सकते हैं फोर्सफुली। अगर हो जाता है तो उसको बाद में रिजोल्व कैसे करेंगे वो किसी और वीडियो में देखेंगे, बट कर कैसे सकते हैं इसको हैंग वो देखते हैं इस वीडियो के अंदर। सो, अभी के लिए मैं यहाँ पे कंसोल करता हूँ inside the set time out. यहाँ पे लिखता हूँ set time out, sorry set time interval ले लेते हैं, वो ज़्यादा कन्वीनियंट रहेगा।
और यहाँ पे मैं बेसिकली यूज़ करता हूँ कंसोल डॉट वॉर्न, और कुछ भी लेट से मैं यहाँ पे जस्ट एक लाइन बना के इसको कर रहा हूँ, और वो भी हर जस्ट हाफ सेकंड के बाद में। और अब मैं यहाँ पे इसको चेक करता हूँ कि मेरे पास क्या आ रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि लाइन का हमारा काउंट यहाँ पे बढ़ रहा है, दैट मीन्स ये काम कर रही है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक बटन बनाऊंगा यहाँ पे, B R tag button hang me. अब हम यहाँ पे इसको हैंग भी कर पाएंगे ऑन क्लिक, और यहाँ पे होता है Process डॉट hang फंक्शन। और जैसे आप लोग ये यूज़ करोगे तो आपको क्या मिलेगा कि आ, मैं इस पर जैसे क्लिक करूँगा तो हमारा सिस्टम हैंग हो जाएगा। अभी जस्ट देख सकते हो कि फिर से हमारा कंसोल स्टार्ट हो गया, बट जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अब देखिए ये यहाँ पर रुक गया सिस्टम, आठ के ऊपर ही रुक गया। सो इस तरीके से आप हैंग भी कर सकते हो। और भी कुछ इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, जैसे कि आप इसको चाहो तो crash भी कर सकते हो। आप यहाँ पे चाह सक देख सकते हो कि कितने सारे फंक्शंस हैं इसके, type, version, versions and environment भी चेक कर सकते हो कौन सा इन्वायरमेंट सेट है, हैंग, crash, बहुत सारी चीज़ें हैं आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो डायरेक्टली इन फंक्शंस को, राइट। सो अगर कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर। Thanks for watching this video, bye bye, take care.